असकार मया विशेक राज एक बेहदी इंपॉर्टेट नोटीस रेलेवे रुकूर्मेंट बोर्ट के तरफ से जारी किया गया है और इस नोटीस में निमंतरन दिया गया है अमंतरन दिया गया है किसको जो मुंबई जुडिक्सन के अंदर में आते हैं जितने मी कोचिंग संस्थान सब के डाइरेक्टर को बोला गया है कि भाई आए हमसे मीटिंग कीजिए डेट 29 तारी को तीन बजे ये ओनलाइन मीटिंग होगा और इसमें ये लोग असपस्ट करेंगे कि भाई बच्चों को मिसगाइड़ ना किया जाए चाहे जो भी बच्च मीटिंग किया था मुंबई और रर्वी बोर्ड मीटिंग कर रहा है तो इसमें कुछ मुद्दे होंगे जो बच्चों के मुद्दे को लेकर आगे बातचित होने वाली है तो एक मुद्दा और हमाइड करना चाहेंगे कि अगर रिलेवे चाहता है कि हम क्यों वर्ली आईट ठीक है मेरिट लिस्ट इसी से बने बाकी जो सीलेबस वेसर है पाटे रहना चाहिए कोई दिकत नहीं है लेकिन मेरिट टेकनिकल के बना दे अब इसमें समस्य क्या होगा जितने भी जो यूटूब पे दिख रहा है ना बहुत सारे फैट्री लोग बच्चों के हम दर्द ल कोचिंग है जो ibaसी के कोचिंग है जो इंटरस्टरी ये कोचिंग है कि भाई रेलेवे बहुत नुख्षान कर रहे रहे हैं यह कोचिंग वाले भी तो नुख्षान कर रहे हैं जब हटाए को हटाए ग्रूप-डी से तो यह सारे कोचिंग वाले चुप थे, कोई बोला था, कोई नहीं बोला था, रेलेवे गुरूप D में अप्रेंटिस सीप अगर जो बच्चे रेलेवे से करते था, उनको डाइरेक्ट रख लिया जाता था, लेकिन आज एसी सीप की अप्रेंटिस सीप करने वालों गुरूप D में कोई 20% आरक्षन दिया जा रहा है, उस समय भी कोचिंग वाला नहीं बोला था, तो जो IETI के हमदर्द बने हुए है न, उनका बस एक ही मौकसद है, कि हम भाई, कोर्स मेरा सेल हो जाए, बेसिक फांडमेंटल पर कोई बात नहीं कर रहा है, रेलेवे लपी की भरतिया ही है, टेक्निसियन का भी आना चाहिए, इस पर बात होनी चाहिए, जो हमारा सीलेबस का पैटर्ण है, जब IETI के बच्चे ही सेलेक्ट होने वाले हैं, तो कियो न, सेलेक्शन का बैसिस हमें, टेक्निकल रखना चाहिए, कियो न, टेक्निकल सम्ट सेलेक्शन लेंगे भाई, इतने अगर बड़े IETI के हमदर्द हैं, जितने भी कोचिन संस्तान दिख रहे हैं, तो कर दिजिए, उनली फो टेक्निकल, एक्चुल जो IETI वाले बच्चे हैं न, वो आ जाएंगे, अब दिखत क्या है, कि उनके कोचिंग में, जो SSC के बच्चे हैं, जो CGL के बच्चे, जो बैंक वाले बच्चे हैं, जो पुलिस वाले बच्चे हैं, पुलिस वगला के त्यारी करते हैं, उनको साइड से ये लोग मोटिवेट करके, ITI कराए हुए हैं, डीजल से, वेल्डर से, तमाम एक वर्सी कुर्से, अब उन लोग उनको कुर्स इनको बेचना है, अब उन लोग साइड, उनसे पैसे लेने हैं, है ना, दो-तिन तरीके से पैसे ले चुके हैं, फिर से पैसे लेना है, है ना, SSE के लिए पैसा लिए हैं, बिहार दुरुगा के लिए पैसा लिए हैं, इंटरस्तरी के लिए पैसा लिए हैं, तमाम तरह के पैसे लेकर पढ़ा दियें, अब रेलवे के लिए भी उनको पैसा लेना है, अब उनको पेट में दर्ध होगा, अगर सिलिबस में बदला हो गया तो क्यों मेट बनेगा पाट B पे, यह भी एक मुद्दा होना चाहिए, इसके लिए तो कोई नहीं लड़ रहा है गुरूप D में ITI लागुत होना चाहिए था, 2018 में इनहीं लोगों ने बवाल कराकर बच्चों को भड़का के ITI हटवा दिया, उससमें भी ITI के हमदर्ध बनते गुमते थे नहीं बने, खतम हो गया कहानी, और किराय के फेकल्टी हायर किये हुए हैं मन्थली, कि आइए, र लिएक भरती के बाद, क्योंकि हमारा ये कामी नहीं, हम तो SSE के लिए हम बने हैं, और अभी हम इसलिए मुद्दे पर बोल रहे हैं, कि भाई, कुछ मेरा बिजनेस हो जाएगा, ति तमाम चीजें, बच्चों को इतना गुमराह किया जा रहा है कि RRB भी परिसान है, हमारी मांगे बहुत सारी है, किवल एक मांग ये नहीं, कि वेकेंसिव इंकिरीज कर दिए, हमारे ITAE के बच्चों के साथ बहुत सारी मांगे हैं, जिसको सुनना पड़ेगा सरकार को भी, और जो हंगामा मचाय हैं, उनको भी, पहला मांग ये है, कि भाई साहब, गुरुप D में ITAE को पुर्णता लागो किया जा, और इसके लिए हर फिकेल्टी को आकर बोलना याग नहीं, ITAE लागो होना चाहिए, अभी एक भी वीडियो किसी के तरफ से नहीं बनाया गया है, ना बोला गया है, ये बोलिए, दुसरा, जो अपरेंटी सीप, पहले से जो नियम था, कि अपरेंटी सीप जो रेलेवे से करेगा, उसको ये और वाईज हम रेगुलर करते जाएंगे, परमनेंट जॉब दे देंगे, ओक क्यों बंद कर दिया गया, उसको लागो करना चाहिए, रेलेवे का जो सीलिबस में बदलाओ किया गया, ठीक है, बदलाओ किये, लेकिन सेले अपरेंटी, आडी ओ बार्क पर बंदा है, क्यों नहीं बनना चाहिए, तिर मुदा हो गया, चौथा सुन लिजिए, आईटी एक बच्चे के बच्चे आज इतने परिसान है, क्योंकि आईटी के बच्चे किसान घर के मजदूर के गाओं के हैं, गरीब के बच्चे हैं, उ उनका आवाज बनी है न बाई आईचेव पढ़ाया जाए तीसरा है कि जब मान लिए सारे आईचेव बच्चों को तो नोकरी मिले का नहीं जो कुछ बच्चे है जो प्राइबेट कमपणियों में काम करते हैं तो प्राइबेट कमपणियों को जो सेलरी का रेंज है न ओम प्राइबेट कमपणियों काम ले रही है बच्चों से आठ घंटा ये घर चल जागा इनका नहीं चलेगा तो इनकी सेलरी बढ़नी चाहिए आईचेव बच्चों को सेलरी कम से कम 20,000 मिनिमम होना चाहिए जोइनिंग और इसका रेंज 35,000 तक पहुँचाना चाहिए जो कोई फेकल्टी नहीं बोलता है इसके लिए कोई कोचिंग संस्थान नहीं बोलता है दोईराथारा से लगतार हम लड़ रहें मेरे उपर बहुत सारे लोगों ने क्लेम किया केस किये क्या नहीं किये लेकिन हम बोलना बंद नहीं करेंगे और ना किसी को बिजनेस करने आप अगर चाहेंगे कि ITI के बच्चे को हम ठग लें बिजनेस कर लें तो पसुबल नहीं है केवल एक ही मुदा नहीं है कि आपका कुर्स भीगी जाए उसके लिए हम यह कर दें वो कर दें बहुत 6 साल से बच्चे इंतजार कर रहे हैं तो इंतजार कर तो हमको बताईए कि हर साल, हर साल जो बच्चे हैं ITI करने वाले हम दिखाते हैं डेटा आपको 25 लाख बच्चे ITI करते हैं हर साल 25 लाख बच्चे ITI करते हैं जिसमें एलेक्टीसियन फिटर की मिला दे तो 12 लाख के आसपस ये बच्चे हैं हर सार 12 लाख आई टाई के बच्चे एर्टेशन फिटर वाले आई टाई करते हैं सीट अगर 50 जार भी रहेगा तो जोड़ लिजे कि 12 लाख में से 50 हजार को ही नोकरी मिलेगा बाकी एक मुझदूर किसान के बच्चे गाउं के बच्चे क्या मुझदूर ही रहेंगे बनके क क्या उनको 8000 ही सेल नहीं मिलेगा क्या वो 12 घंटे काम करें तो बारहाजर देजिएगा भिक्षा दे रहें काम करवा रहे हैं आपकी कंपणी का प्रोफिट अर्वो रुपे हो रहे हैं कोगो का ट्रन ओबर दिखा रहे हैं और आई टाई के बच्चे जो आपके कंपणी का आत्मा है रिल के हड़ी है उनको 8000 आप दे रहें कौन सा नियम है कौन सा करूं मैं भाई अगर आप सच्च में टीक्चर हैं सच्च में फैकल्टी हैं सच्च में हमदर्द हैं आई टी आई क्या तो इस मुद्दा को लेकर भी उठिये ना मुह में दही जम जाता है आपका ठगने का अलावा कुछ दूसरा काम नहीं है हमने नौकरी छोड़का बड़े बड़े ओफर छोड़का बहुत सारी चीज़े छोड़का हमने आई टी आई के बच्चों के लिए काम करना ठारा सुरू किया और जमिनी अस्तर पर हम काम कर रहे हैं और उन लोगों को हम वहां मेरा जो सुडेंट था चंद्रियान थी में भी काम किया था इजीवे के कोचिंग का और इजीवे कोचिंग जाना जाता है अब यह सम नहीं चलता है ठीक है ना एक ही चीज़ बनी अब UPSC वाले जो कोचिंग वाले है न, UPSC वल्य है, तो भाई सही से काम करिए, बच्चों के लिए लड़िए, क्यों अपना कोर्स बेचने के लिए लड़ रहे हैं, तो फिर आये मुकबला कीजिए, हम दिखाते हैं, आप क्या करते हैं, सब मेरे पास हैं, तो यह नहीं होगा, नहीं होने देंगे, और इन सब आये हैं, ITI के लिए, अगर सब लोग इस पर हमत हैं, तो स्वागत है, नहीं तो आप हमदर्द बने का दिखावा मत कीजिए, पिलीज, जिस हालात में हम लोग हैं, जिस हालात से हम लोग लड़ रहे हैं, हमें लड़ने दीजिए, बेवज़ा छड़िएगा, बेवज़ा म सुने थे, सुनेंगे कोई दिकत नहीं है, खुन के आशु रोकर रह गे थे, क्योंकि हमारे बच्चे थोड़ा सा गाउस हैं, वो लोग बवाल नहीं करते हैं, वो मजदूरी कर लेगा, लड़ेगा नहीं हक के लिए, उसको जनकारी नहीं पढ़ा नहीं है, इसका मतलब क्य होता है, कि आप लोग आईटे को धन्दा बना लीजिएगा, धन्दा बनेगा नहीं, और ना बनने देंगे, इमंदारी के साथ रहिए, और बच्चों का अगर हित की बात करते हैं, तो बच्चों की हित की बात किजिए, ये बच्चों को रेल के पटरी पर भेज के ट्रेन भेजवाने के काम मत करिए, क्योंकि ये जो रेड ट्रेन रोके के न, जो पटरी पाएंगे न, उसे 15 लाख बच्चों का भविस नहीं बदलने वाला है, 25 लाख बच्चे जो हर सरा आईटे करते हैं, भविस तभी बदलेगा, जब सिस्टम सुधरेगा, तो सिस्टम में बह करना पड़ेगा, उसके लिए भी आवाज उठानी पड़ेगी, केवल कोर्स बेचने के लिए अपना सीट बढ़ा दीजिए, कोर्स मेरा बिग जाए, आपको पता भी है कि आईटे कितना भरती आता है, हर सब्ता भरती आती है, सीट पचासी राता है, किसी में 200 राता है, 300 स साल में 100 भरती आती है, पाता तो है नहीं आपको, पढ़ाना तो है नहीं किसी को, वो बुलाए हैं न, किराये पे जो फेकल्टी, जो पढ़ा के चला जागा रहे, इसके बाद तो खतम, हो गया आपका अंदोलन खतम, कोर्स बिग जाए न, आप ही चुप हो जाएंगा, तो फरम महीं भरना भी, हम कहेंगे तो फरम भरना, बस रेलेवे के लवा कोई भरती नहीं आई टियाई में, बस यहीं रेलेवे एक भरती है, सरम के भी हद होती है, भरती तो कम है, इस बात को हम भी एकसेप्ट कर रहे होना चाहिए, लेकिन सारे मुद्धे पर सामने आई है न कि ब्यस्पीचीर के लिए ट्वीट के थे, कर मिले भी भी एक भी भी है के जाकर मीले भी बूले भी ट्वीट भी टियू और आई है, सामने आप लो. कोई नहीं आया, बस हो गया. Releway Group D के लिए कोई नहीं आया, Opportunistic के लिए कोई नहीं आया. जहां course भिकेगा हम आएंगे, हमना course भिकेगे, मेरा course नहीं भिक रहा, इसलिए हम आ रहे हैं road पे. चले यह ठीक है, बाकी आगे देखते हैं क्या होता है बाकी पढ़ाई आप लोग जैर रखिए और इस सब चक्रों में नहीं पढ़िए सवेधानिक तरीके से जो भी करना है जो भी मांगे आवाज उठाइए बाकी आईटी में बहुत सारी कमी है जिसको सुधरना होगा हमें और इसको आगे लेखे बढ़ना होगा थैंक्यू सो मच मिलते हैं अगले वडियो में